लिंग। बच्चों, चित्रों के नाम बोलिए। अध्यापक, अध्यापिका, मुर्गा, मुर्गी। यहाँ अध्यापक और मुर्गा पुरुष जाति के शब्द हैं। अध्यापिका और मुर्गी स्त्री जाति के शब्द हैं। संज्ञा शब्द के जिस रूप से स्त्री या पुरुष जाति का बोध हो, उसे लिंग कहते हैं। हिंदी भाषा में दो लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे यहाँ कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए। मोर मोरनी, शेर शेरनी, ऊंट ऊँटनी, हाथी हथनी, घोड़ा घोड़ी, कटोरा कटोरी, बेटा बेटी, बच्चा बच्ची, चिड़ा चिड़िया, लेखक लेखिका, पाठक पाठिका, नायक नायिका, गायक गायिका, सेवक सेविका, अध्यापक अध्यापिका, शिक्षक शिक्षिका, सुनार सुनारिन, कुम्हार कुम्हारिन, बूढ़ा बुढ़िया, गुड्डा गुड़िया, चूहा चूहिया, डिब्बा डिबिया, बंदर बंदरिया, सेठ सेठानी, जेठ जेठानी, देवर देवरानी, दादा दादी, चाचा चाची, युवक युवती, पति पत्नी, पड़ोसी पड़ोसिन, सहपाठी सहपाठिन, ग्वाला ग्वालिन, धोबी धोबिन, पंडित पंडिताइन, बादशाह बेगम, बैल गाय, नर्तक नर्तकी, मामा मामी, पिता माता, पुरुष स्त्री, श्रीमान श्रीमती।
बच्चों, आप जानते हैं कि वस्तुओं, स्थानों और भावों के नाम भी संज्ञा होते हैं, जैसे चीनी, मंदिर, कमीज, बचपन आदि। ऐसे शब्दों में स्त्रीलिंग या पुल्लिंग की पहचान करना थोड़ा कठिन होता है। उनमें स्त्रीलिंग या पुल्लिंग की पहचान उनके वाक्यों में प्रयोग को देखकर की जाती है। इन वाक्यों को पढ़िए। मैंने केला खाया, मैंने लीची खाई, उसने ताला खरीदा, उसने पुस्तक खरीदी। इन वाक्यों में केला और ताला पुल्लिंग शब्द हैं, जबकि लीची और पुस्तक स्त्रीलिंग शब्द हैं। आप सोचेंगे कि इसका पता कैसे चला, तो सुनिए। हमें वाक्य में आई क्रियाओं से इसका पता चला है, क्योंकि वाक्य में आए क्रिया शब्दों का प्रयोग लिंग के अनुसार होता है। खाया, खरीदा क्रिया से पता चलता है कि वस्तु पुल्लिंग है, जबकि खाई, खरीदी क्रिया से पता चलता है कि वस्तु स्त्रीलिंग है। आइए बच्चों, लिंग की पहचान करने का एक और तरीका सीखें। कभी-कभी संज्ञाओं के साथ लगे विशेषण शब्दों को देखकर भी उनके स्त्रीलिंग या पुल्लिंग होने का पता चलता है। जैसे पुराना घर, पुरानी साड़ी, बड़ा लड़का, बड़ी लड़की। बच्चों, पर्वतों, फलों, धातुओं, अनाजों, वृक्षों, ग्रहों, महीनों, दिनों, देशों, नगरों के नाम हमेशा पुल्लिंग होते हैं। हमेशा पुल्लिंग रहने वाले शब्द पर्वतों के नाम हिमालय, कैलाश, विंध्याचल आदि। फलों के नाम सेब, केला, आम, संतरा आदि। धातुओं के नाम सोना, लोहा, तांबा, अपवाद चांदी। अनाजों के नाम गेहूँ, चना, चावल, मक्का आदि। वृक्षों के नाम आम, नीम, पीपल, बरगद, अशोक आदि। ग्रहों के नाम बृहस्पति, चंद्रमा, मंगल, शुक्र आदि। महीनों के नाम चैत्र से फाल्गुन तक, मार्च, अप्रैल, जून आदि। दिनों के नाम रवि, सोम, मंगल, बुध, बृहस्पति आदि। देशों के नाम भारत, अमेरिका, चीन, अफ्रीका आदि। नगरों के नाम कोलकाता, जयपुर, बंगलौर, मथुरा आदि।
बच्चों, जिन शब्दों के अंत में ई लगा होता है, ज़्यादातर वे सभी शब्द स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे चिट्ठी, पृथ्वी, पढ़ाई, लिखाई, कटोरी, जलेबी। इसके अतिरिक्त नदियों, भाषाओं, बोलियों, तिथियों के नाम हमेशा स्त्रीलिंग होते हैं। हमेशा स्त्रीलिंग रहने वाले शब्द नदियों के नाम गंगा, यमुना, सरस्वती, नर्मदा आदि। भाषाओं के नाम हिंदी, तमिल, मराठी, पंजाबी, उर्दू आदि। बोलियों के नाम भोजपुरी, अवधी, पहाड़ी आदि। तिथियों के नाम अमावस्या, पूर्णिमा, एकादशी आदि।